Hello friends, welcome to Sarkari Result Adda. दोस्तों, इस वीडियो में बात करेंगे एमपीपीएससी के सिलेबस की। एमपीपीएससी द्वारा स्टेट सर्विस एग्जाम्स का नोटिफिकेशन जारी कर दिया गया है। इस वीडियो में इसके सिलेबस के बारे में आपको डिटेल में जानकारी दी जाएगी। साथ ही इस सिलेबस के ऑफिशियल पीडीएफ को आप JobSuru डॉट कॉम से डाउनलोड कर लें, जिसका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है और कमेंट में पिन किया गया है। तो चलिए शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले बता दें, अनअकैडमी के UPSC civil service exam GS iconic batch के प्राइस बढ़ने वाले हैं। अगर आप यूपीएससी सिविल सर्विस एग्जाम्स की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो आपको इसका सब्सक्रिप्शन तुरंत ले लेना चाहिए। इसमें आपको पर्सनल कोच मिलेगा, मेंस के क्वेश्चन आंसर की प्रैक्टिस करवाई जाएगी, साथ ही स्टडी प्लानर दिया जाएगा और एक्सपर्ट्स का गाइडलाइन मिलेगा। अगर आप सब्सक्रिप्शन लेना चाहते हैं तो मैंने इसका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है और कमेंट में पिन कर दिया है। आप उस लिंक पर क्लिक करें। उस लिंक पर क्लिक करने के बाद आप यहाँ पर आ जाएंगे। यहाँ पर आप Iconic सिलेक्ट करें। आप यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर प्राइस लिखा हुआ है। यहाँ पर आप पेमेंट करने से पहले SRADDA coupon code use करें, जिससे आपको 10% का एक्स्ट्रा discount मिलेगा। अभी आप देख सकते हैं पाँच हजार सात सौ बानवे रुपए पर मंथ में आप एक साल का सब्सक्रिप्शन ले सकते हैं। जैसे ही SRADDA coupon code use करेंगे आपको 10% का एक्स्ट्रा discount मिलेगा। यहाँ पर लगभग साढ़े सात हजार तक का आपको discount मिलेगा। तो पेमेंट करने से पहले SRADDA coupon code use करें और एमपीपीएससी का सब्सक्रिप्शन लेने के लिए आप एमपीपीएससी पे क्लिक करें। इसके बाद आप देख सकते हैं गेट सब्सक्रिप्शन का बटन आएगा, आप इस पे क्लिक करें और यहाँ पर आपके सामने प्राइसिंग टेबल आ जाएगी। आप यहाँ पर देख सकते हैं एक साल का प्लान आपको आठ सौ इकहत्तर रुपए पर मंथ में पड़ेगा। और यहाँ पर अगर आप SRADDA coupon code use करते हैं तो आपको 10% का एक्स्ट्रा discount मिलेगा। टोटल आपको 54% का discount मिलेगा। उसके बाद आप प्रोसीड टू पे पे क्लिक करके अपना पेमेंट कर सकते हैं। सबसे पहले बात करते हैं एग्जाम पैटर्न की। तो इसमें दो एग्जाम होंगे। सबसे पहले आपका प्रीलिम्स होगा, उसके बाद मेंस का एग्जाम होगा। प्रीलिम्स के एग्जाम पैटर्न की बात करें तो इसमें दो क्वेश्चन पेपर होंगे। पहला क्वेश्चन पेपर आपका सामान्य अध्ययन का होगा, जो कि दो घंटे का होगा। इसमें 200 नंबर के क्वेश्चन पूछे जाएंगे। दूसरा क्वेश्चन पेपर आपका सामान्य अभिरुचि परीक्षण का होगा, जो कि दो घंटे का होगा और 200 नंबर का होगा। प्रीलिम्स का एग्जाम केवल क्वालिफाइंग होगा, इन नंबरों को मेरिट लिस्ट में नहीं जोड़ा जाएगा। प्रीलिम्स में आपसे objective type multiple choice question पूछे जाएंगे, जिसके चार ऑप्शन होंगे, उनमें से कोई एक सही होगा, आपको उसका आंसर देना होगा। और प्रत्येक क्वेश्चन पेपर में दो दो नंबर के 100 क्वेश्चन होंगे और प्रत्येक क्वेश्चन पेपर आपका 200 नंबर का होगा और एक क्वेश्चन पेपर को हल करने के लिए दो घंटे का समय दिया जाएगा। इस क्वेश्चन पेपर में निगेटिव मार्किंग नहीं होगी और प्रीलिम्स का क्वेश्चन पेपर आपका हिंदी और अंग्रेजी दोनों भाषाओं में होगा। अब बात करते हैं मेंस एग्जाम के एग्जाम पैटर्न की। तो इसमें टोटल छह क्वेश्चन पेपर होंगे। पहला क्वेश्चन पेपर आपका सामान्य अध्ययन वन का होगा, जो कि तीन घंटे का होगा। इसके लिए 300 नंबर निर्धारित किए गए हैं। सेकंड पेपर आपका सामान्य अध्ययन सेकंड का होगा। थर्ड पेपर आपका सामान्य अध्ययन थर्ड का होगा। फोर्थ पेपर आपका सामान्य अध्ययन फोर्थ का होगा और पांचवा पेपर आपका सामान्य हिंदी का होगा। छठा पेपर आपका हिंदी निबंध लेखन का होगा। हिंदी निबंध लेखन का पेपर आपका दो घंटे का होगा, जो कि सौ नंबर का होगा। और पांचवा पेपर सामान्य हिंदी आपका तीन घंटे का होगा, जो कि दो सौ नंबर का होगा। पहला, दूसरा और तीसरा क्वेश्चन पेपर आपका तीन तीन घंटे का होगा, जो कि तीन तीन सौ नंबर का होगा। उसके बाद आपका इंटरव्यू होगा, टोटल एक सौ पचहत्तर नंबर का इंटरव्यू होगा।
मेंस के रिटन एग्जाम और इंटरव्यू के नंबरों को मिलाकर आपकी मेरिट लिस्ट तैयार की जाएगी। टोटल 1575 नंबर से आपकी मेरिट लिस्ट बनाई जाएगी। अब बात करते हैं प्रीलिम्स के सिलेबस की। तो सबसे पहले बात करेंगे क्वेश्चन पेपर वन के सामान्य अध्ययन की। तो इसमें आपसे सामान्य विज्ञान और पर्यावरण से क्वेश्चन पूछे जाएंगे, राष्ट्रीय एवं अंतर्राष्ट्रीय महत्व की घटनाओं से क्वेश्चन पूछे जाएंगे, भारत का इतिहास और स्वतंत्र भारत के बारे में पूछा जाएगा, भारत का भूगोल और विश्व की सामान्य भौगोलिक जानकारी के बारे में पूछा जाएगा, भारतीय राजनीति एवं अर्थव्यवस्था से क्वेश्चन पूछे जाएंगे, खेलकूद के बारे में पूछा जाएगा, मध्य प्रदेश का भूगोल, इतिहास और संस्कृति पूछी जाएगी, मध्य प्रदेश की राजनीति एवं अर्थव्यवस्था के बारे में पूछा जाएगा तथा सूचना एवं संचार प्रौद्योगिकी के बारे में पूछा जाएगा। साथ ही अनुसूचित जाति एवं जनजाति अत्याचार निवारण अधिनियम 1989 तथा सिविल अधिकार संरक्षण अधिनियम 1955 के बारे में पूछा जाएगा, मानव अधिकार संरक्षण अधिनियम 1993 के बारे में पूछा जाएगा। अब बात करते हैं प्रीलिम्स के सेकेंड पेपर की, जो कि सामान्य अभिरुचि परीक्षण का होगा। इसमें बोधगम्यता से क्वेश्चन पूछे जाएंगे, संचार कौशल सहित अंतर व्यक्तिक कौशल के बारे में पूछा जाएगा, तार्किक कौशल और विश्लेषणात्मक क्षमता के बारे में पूछा जाएगा, निर्णय लेना एवं समस्या समाधान से क्वेश्चन होंगे, सामान्य मानसिक योग्यता से क्वेश्चन होंगे, आधारभूत संख्यनन यानी कि संख्याएं तथा उनसे संबंध और विस्तार क्रम आदि के बारे में पूछा जाएगा। ये क्वेश्चन आपके टेंथ के लेवल के होंगे। आंकड़ों का निर्वचन जिसमें चार्ट, ग्राफ, तालिका, आंकड़ों की पर्याप्तता आदि के बारे में पूछा जाएगा, जो कि दसवीं कक्षा के स्तर के होंगे। साथ ही हिंदी भाषा में बोधगम्यता कौशल के बारे में पूछा जाएगा, जो दसवीं कक्षा के स्तर के होंगे। डिटेल में जानने के लिए आप इस पीडीएफ को डाउनलोड कर लें, जिसका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया गया है और कमेंट में पिन किया गया है। और इससे रिलेटेड अगर आपका कोई सवाल है तो आप मुझसे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। और ये वीडियो देखने के लिए तथा मेरे साथ बने रहने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।